Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. So इस वीडियो में भी हम लोग अपना 100 days of Deep Learning playlist continue करेंगे। हमने लास्ट वीडियो में ट्रांसफॉर्मर्स स्टार्ट किया था और अब मेरा गोल है अगले पाँच छः वीडियोस में ट्रांसफॉर्मर्स का जो आर्किटेक्चर है वो मैं आपको बहुत डिटेल में समझाना चाहता हूँ। और हम स्टार्ट करेंगे Self Attention से। सो, अगर आपको पता नहीं है तो फिर Self Attention is the mechanism जिसके ऊपर ट्रांसफॉर्मर्स बहुत हैवीली डिपेंड करता है। इनफैक्ट आप ऐसा मान सकते हो कि अगर आपने Self Attention मैकेनिज्म बहुत अच्छे से समझ लिया तो आपको ट्रांसफॉर्मर्स भी बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। And that is why I am going to put a detailed video on Self Attention. So initially तो मेरा प्लान था सिर्फ एक ही सिंगल वीडियो बनाने का, बट जब मैंने वो वीडियो बनाया तो वो वीडियो बहुत बड़ा बन गया। तो that is why मैं उसको तीन पार्ट्स में रिलीज़ करूँगा। This is the first part और ये एक बहुत प्यारा सा छोटा सा वीडियो है जो आपको बहुत डिटेल में ये समझाएगा कि Self Attention होता क्या है। ठीक है, फिर जो अगला पार्ट होगा वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि Self Attention काम कैसे करता है। और फिर थर्ड पार्ट में मैं आपको थोड़ा सा और डिटेल्ड ज्योमेट्रिक इंट्यूशन दूंगा कि Self Attention exactly behind the scenes कैसे काम करता है। बट इन तीन वीडियोस के थ्रू मेरा गोल है आपको Self Attention बहुत अच्छे से समझाने का, because Self Attention समझ में आ गया तो आपको ट्रांसफॉर्मर समझ में आ जाएगा, और अगर आपको ट्रांसफॉर्मर्स पे बहुत अच्छा कंट्रोल आ गया तो फिर आगे आप जो भी चीज़ें आज की डेट में देख रहे हो, L L Ms, generative A I, उसके ऊपर भी आपको मास्टरी हासिल करने में बहुत आसानी होगी। तो super excited for the next four five videos. Really hope इस वीडियो के थ्रू मैं बहुत अच्छे से आपको समझा पाऊँ कि Self Attention होता क्या है। Let's start the video.
तो गाइस सबसे पहले ना डिस्कस करते हैं कि Self Attention होता क्या है। हमें आगे काफ़ी डिटेल में पढ़ना है कि Self Attention काम कैसे करता है, बट वीडियो की शुरुआत में अगर एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा ना कि Self Attention होता क्या है, तो आगे का वीडियो बहुत आसान हो जाएगा। तो Self Attention क्या होता है समझाने के लिए मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि कोई भी NLP एप्लीकेशन बनाने के लिए, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग एप्लीकेशन बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट क्या है? ठीक है, आप एक बार वीडियो पॉज करो और सोचो, कोई भी NLP एप्लीकेशन उठाओ, सेंटिमेंट एनालिसिस कर रहे हो, नेम्ड एंटिटी रिकग्निशन कर रहे हो, मशीन ट्रांसलेशन कर रहे हो, कोई भी NLP टास्क के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट क्या है? मुझे लगता है आपको समझ में आ रहा होगा। सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट ये है कि आप वर्ड्स को नंबर्स में कैसे कन्वर्ट करोगे।
कोई भी NLP एप्लीकेशन का आउटपुट होगा वो होगा तो वर्ड्स ही। सेंटिमेंट एनालिसिस है तो पूरा का पूरा रिव्यू डालोगे मशीन में, नेम्ड एंटिटी रिकॉग्निशन है तो पूरा का पूरा सेंटेंस डालोगे, मशीन ट्रांसलेशन करना चाहते हो पूरा का पूरा सेंटेंस डालोगे, बट जो भी डालोगे होगा तो सेट ऑफ वर्ड्स ही। बट प्रॉब्लम क्या है कि हमारे जो कंप्यूटर्स होते हैं दे डोंट अंडरस्टैंड वर्ड्स, उनको बस क्या समझ में आता है, नंबर्स। तो मैं बस ये बोलना चाहता हूँ कि किसी भी NLP एप्लीकेशन को बिल्ड करने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पहला स्टेप है वो ये है कि आप एफिशिएंटली वर्ड्स को नंबर्स में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो, या फिर NLP की लैंग्वेज में इसको वेक्टराइजेशन बोलते हैं, कि आप कैसे नंबर वर्ड्स को या टेक्स्ट को वेक्टराइज कर सकते हो। तो सबसे पहला जो NLP में काम हुआ वो इसी डायरेक्शन में हुआ। काफी काम किया लोगों ने ये समझने के लिए कि कैसे हम वर्ड्स को नंबर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, और यहीं पर कुछ बेसिक टेक्निक्स आई, जैसे कि सबसे ओरिजिनल, सबसे पहले जो टेक्निक आई थी वो थी वन हॉट एनकोडिंग, जहां पर आप क्या करते हो कि मान लो आपके पास ये सेंटेंस है, mat cat mat cat rat rat, मान लो ये दो सेंटेंसेस हैं, आपको इन दोनों सेंटेंसेस को कंप्यूटर को समझाना है, मतलब नंबर्स में कन्वर्ट करना है। तो वन हॉट एनकोडिंग में आप क्या करते हो, आप सबसे पहले पता करते हो कि आपके पास टोटल जो वोकेबलरी है कितने यूनिक वर्ड्स हैं और कौन-कौन से यूनिक वर्ड्स हैं। तो एक यूनिक वर्ड है मैट, एक यूनिक वर्ड है कैट और एक और यूनिक वर्ड है रैट। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप यहाँ पे हर वर्ड को इन तीन वर्ड्स की हेल्प से रिप्रेजेंट कर सकते हो। कैसे? मैट को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो एज 100, कैट को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो एज 010 और रैट को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो 001 से। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस पहले सेंटेंस को मैं बहुत आसानी से ऐसे लिख सकता हूँ, 1 0 0 0 1 0 1 0 0, और ये हो गया numerical representation of this sentence. Similarly मैं इस सेंटेंस को भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ और मैं किसी भी सेंटेंस को न्यूमेरिकली रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। बट क्लियरली यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये तरीका थोड़ा सा इनएफिशिएंट है, राइट। तो फिर इसको इम्प्रूव करने की बात हुई, तो इसको इम्प्रूव करने के लिए कुछ और टेक्निक्स आई, जैसे कि आया आपका bag of words. Bag of words slight improvement था। यहाँ पे आप बस ये देख रहे हो कि वो वर्ड है या नहीं है। बैग ऑफ वर्ड्स ये भी देखता है कि कितनी बार वो वर्ड आया है। मतलब बैग ऑफ वर्ड्स में आप क्या करोगे, आप फिर से अपने सारे यूनिक वर्ड्स को लिख लोगे कि मैट है, रैट है और कैट है।
और फिर आप हर सेंटेंस को पकड़ोगे और पूछोगे कि बताओ भाई तुम्हारे अंदर मैट कितनी बार आया, तो यहाँ पे मैट दो बार आया। रैट कितनी बार आया, एक बार भी नहीं आया। कैट कितनी बार आया, एक बार आया। तो ये जो है ये हो गया आपका representation bag of word for the first sentence. Similarly second sentence में आप क्या कर सकते हो, आप पूछोगे मैट कितनी बार आया, जीरो बार आया। रैट कितनी बार आया, दो बार आया। कैट कितनी बार आया, एक बार आया। ये हो गया numeric representation of the second sentence according to bag of words. फिर इसी को और थोड़ा इंप्रूव करने के लिए टी एफ आई डी एफ जैसी टेक्निक आई। You understand this right, ये सब कुछ आप NLP में पढ़ चुके हो। बट असली मजा तब आया जब एक टेक्निक आई जिसको बुलाया जाता है वर्ड एम्बेडिंग्स। वर्ड एम्बेडिंग्स इन बाकी के टेक्निक से बहुत ज्यादा एडवांस थी और ये वर्ड्स को बहुत बेटर तरीके से नंबर्स में कन्वर्ट कर पाती थी। क्यों? क्योंकि वर्ड एम्बेडिंग्स में पावर होता है सिमेंटिक मीनिंग कैप्चर करने का। इसका मतलब क्या होता है समझाता हूं मैं आपको। सिमेंटिक मीनिंग कैप्चर करने का ये मतलब हुआ कि वर्ड एम्बेडिंग्स वर्ड को नंबर में इस तरीके से कन्वर्ट करते हैं कि उस वर्ड का जो मीनिंग है और वो किस तरह के कॉन्टेक्स्ट में जनरली यूज होता है ये कैप्चर हो जाता है। तो this is the best part about embeddings. अब अगर आपको मैं एक क्विक समरी दे दूं कि वर्ड एम्बेडिंग्स क्रिएट कैसे किए जाते हैं, तो आप क्या करते हो, आप एक बहुत बड़ा ट्रेनिंग डेटा लेते हो। जैसे मान लो आपने सारे के सारे विकीपीडिया आर्टिकल्स इंटरनेट पे हैं, उन सबको उठा के कलेक्ट कर लिया, ये आपका ट्रेनिंग डेटा है। और अब आप इस ट्रेनिंग डेटा को एक न्यूरल नेटवर्क में भेजते हो, ठीक है। ये न्यूरल नेटवर्क इस ट्रेनिंग डेटा को समझता है, हर वर्ड किस तरह के कॉन्टेक्स्ट में यूज हो रहा है ये सब कुछ समझता है, और फिर वो हर वर्ड को एक एन डायमेंशनल वेक्टर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करता है। Each word is converted into a n dimensional vector, ठीक है। This n could be 256, 512, even 64, ये डिपेंड करता है, ठीक है। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमारे पास 5 डायमेंशनल वेक्टर है। तो सिंस हमने सेमेंटिक मीनिंग कैप्चर कर लिया, तो आप दो वर्ड्स को फाइव फाइव नंबर्स के सेट में रिप्रेजेंट कर सकते हो। जैसे कि एक एग्जांपल की तरह अगर हम लें तो after this training is complete, we can represent a word like king with the help of 5 numbers. Let's say 0.6, 0.2, 1, 0, 0.9.
Similarly, we can represent another word like queen with another set of 5 numbers. अब मजे की बात क्या है कि सिंस हम सेमेंटिक मीनिंग कैप्चर कर पा रहे हैं, तो अगर दो वर्ड्स बहुत सिमिलर हैं तो उनके ये दो वेक्टर्स भी बहुत सिमिलर होंगे। और इस बात का ज्योमेट्रिक इंट्यूशन ये है कि इस 5 डायमेंशनल स्पेस में, ऑब्वियसली मैं 5 डायमेंशन ड्रॉ नहीं कर सकता, मैं सिर्फ 2 डायमेंशन ड्रॉ कर रहा हूँ। इस 5 डायमेंशन स्पेस में किंग का जो वेक्टर होगा और क्वीन का जो वेक्टर होगा, ये दोनों बहुत सिमिलर होंगे, एक दूसरे के आसपास होंगे। वर्सेस लेट्स से अगर हम कोई और वर्ड ले लें, क्रिकेटर, तो क्रिकेटर भी हम 5 वर्ड से ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, 5 नंबर से ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बट ये जो 5 डायमेंशनल वेक्टर है ये इन दोनों से बहुत अलग दिखाई देगा। And this is the beauty of word embeddings. ठीक है, थोड़ा और डिटेल में घुसे तो यहाँ पे, यहाँ पे जो हर डायमेंशन है वो आपके डेटा के हिसाब से कुछ एस्पेक्ट रिवील करता है। जैसे हो सकता है कि ये पहला जो डायमेंशन है ये रॉयल्टी को रिप्रेजेंट करता है, तो ऑब्वियसली अगर किंग होगा तो ये फैक्टर हाई होगा, क्वीन होगा तो ये फैक्टर हाई होगा, बट क्रिकेटर में ये फैक्टर लो होगा। ठीक है, सेकेंड एस्पेक्ट हो सकता है, अ, एथलेटिज्म को रिप्रेजेंट करता है, तो क्रिकेटर होगा तो ये हाई होगा, बट क्वीन होगा और किंग होगा तो ये फैक्टर लो होगा। थर्ड हो सकता है ह्यूमन होने को रिप्रेजेंट करता है, तो सिंस क्रिकेटर भी ह्यूमन होता है, किंग भी ह्यूमन होता है, क्वीन भी ह्यूमन होती है, तो ये तीनों हाई होंगे। तो बेसिकली ये जो डायमेंशंस हैं इनका एक मीनिंग होता है, हम एक्चुअली समझ नहीं सकते बिकॉज न्यूरल नेटवर्क हमें ये नहीं बताता कि वो डायमेंशन है क्या, बट हर डायमेंशन का एक मीनिंग है और हर डायमेंशन की सिमिलैरिटी को देखा जाता है। सो ऑन द होल दो बहुत similar words will have very similar looking vectors and dissimilar words will have different looking vectors. This is the main idea. अब एम्बेडिंग्स जो होते हैं वो होते तो बहुत तगड़े हैं और बहुत काम की चीज़ होते हैं, बट एम्बेडिंग्स में भी एक प्रॉब्लम है। सो मैंने अभी आपको बताया कि एम्बेडिंग्स बेसिकली क्या करते हैं कि समहाउ वर्ड का जो मीनिंग होता है उसको एक वेक्टर में कन्वर्ट कर पाते हैं, उनके अंदर ये कैपेबिलिटी है। बट समटाइम्स ये कैपेबिलिटी नुकसान भी पहुंचा सकती है। कैसे, समझाता हूँ। तो मान लो थोड़ी देर के लिए कि हम अपना खुद का वर्ड एम्बेडिंग ट्रेन कर रहे हैं और हमारे पास अपना खुद का डेटा है, ये सारे सेंटेंसेस हैं, हजारों लाखों सेंटेंसेस हैं, और फिलहाल ये सारे सेंटेंसेस एक सिंगल वर्ड पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, वो है एप्पल।
और ऐसा मैंने जानबूझ के रखा है, कुछ समझाना चाहता हूं आपको। तो हमने भी एक न्यूरल नेटवर्क बनाया, ये रहा हमारा ट्रेनिंग डेटा, यहाँ पे हम सेंटेंसेस को भेज रहे हैं इस न्यूरल नेटवर्क के अंदर, और यहाँ से हमें हमारा वेक्टर मिल रहा है। चीजों को सिंपल रखने के लिए हम टू डायमेंशनल वेक्टर लेके चलेंगे। इसका मतलब यह है कि इस ट्रेनिंग डेटा के हर वर्ड को, इंक्लूडिंग एप्पल वर्ड को, हम टू डायमेंशंस में रिप्रेजेंट करेंगे। और थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं कि ये जो दो डायमेंशंस होंगे, इसमें पहला डायमेंशन रिप्रेजेंट करेगा लेट्स से टेस्ट को, ठीक है, और दूसरा डायमेंशन रिप्रेजेंट करेगा टेक्नोलॉजी को, ठीक है। इसका मतलब हम हर वर्ड को दो चीजों के हिसाब से रेट कर रहे हैं कि उसका टेस्ट कैसा है और उसमें टेक्नोलॉजी कंपोनेंट कितना है। I know बाकी चीजों के लिए लॉजिकल नहीं है, बट एप्पल के लिए एटलीस्ट ये लॉजिकल है, ठीक है। तो प्रॉब्लम क्या होता है कि हमारा जो वर्ड एम्बेडिंग मॉडल होता है वो एक्चुअली मीनिंग कैप्चर नहीं करता है, वो Average Meaning कैप्चर करता है। Average Meaning का मतलब क्या हुआ कि ऑन एन एवरेज वो पर्टिकुलर वर्ड आपके डेटा में किस मीनिंग के साथ यूज हुआ है। इसको मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं। That example is apple word. So मान लो ये पहला सेंटेंस इस मॉडल में गया, तो इस मॉडल को क्या समझ में आया? अगर आप पढ़ोगे an apple a day keeps the doctor away, तो ऐसा लग रहा है जैसे एप्पल खाने की चीज की बात हो रही है। तो ऑब्वियसली जो टेस्ट वाला कंपोनेंट है वो बढ़ जाएगा, टेक्नोलॉजी वाला कंपोनेंट जीरो रहेगा। सेकंड वाला जब आया एप्पल इज हेल्दी, तो इससे भी क्या समझ में आ रहा है कि एप्पल रफली खाने की चीज है, तो टेस्ट से रिलेटेड बात होगी। तो हम थोड़ा और श्योर हो गए टेस्ट वाले कंपोनेंट के बारे में। तो हम क्या कर सकते हैं, हम इस कंपोनेंट को थोड़ा और बढ़ा सकते हैं। मान लो हमने पॉइंट सेवन कर दिया। फिर आया third sentence, apple is better than orange. फिर से ऐसा लग रहा है जैसे टेस्ट की बात हो रही है, तो हम थोड़े और श्योर हो गए, तो हमने इसको पॉइंट एट कर दिया। टेक्नोलॉजी वाला कंपोनेंट अभी भी टच नहीं है। फोर्थ सेंटेंस आया apple makes great phones. Now this is a different context, और इसको पढ़ के ऐसा लग रहा है जैसे एप्पल टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, तो यहां पर इस चीज का वेटेज थोड़ा सा बढ़ जाएगा। फिर आगे इसी तरीके से और सेंटेंसेस आएंगे जहां पर कभी वो एज अ फ्रूट आएगा, कभी एज अ कंपनी आएगा। तो ऐसा मान लेते हैं कि हमारे डेटा में अगर दस हजार सेंटेंसेस हैं तो उसमें से 9000 सेंटेंसेस में एज फ्रूट आया और 1000 सेंटेंसेस में एज फोन कंपनी आया। तो ऑब्वियसली जो ओवरऑल वेक्टर बनेगा वो शायद कुछ ऐसा दिखाई देगा, राइट। टेस्ट में बहुत ज्यादा हाई वैल्यू होगी, टेक्नोलॉजी में बहुत लो वैल्यू होगी, बिकॉज अगर आप इस पूरे डेटा की बात करो तो इस पूरे डेटा में एप्पल वर्ड का Average Meaning जो है वो ज्यादा टिल्टेड है towards taste in comparison to technology. अगर मैं इसको ड्रॉ करके दिखा पाऊं तो अगर ये है आपका टेस्ट वाला डायमेंशन और ये है आपका टेक्नोलॉजी वाला डायमेंशन, तो there is a good chance कि after seeing this entire data आपका एप्पल का जो वर्ड वेक्टर होगा वो कुछ ऐसा दिखाई देगा। बट अगर इसको फ्लिप कर लें, मान लो हमारे पास ऐसा डेटा होता जहां पर 9000 लाइंस में या सेंटेंसेस में एप्पल एज टेक्नोलॉजी कंपनी आता और 1000 सेंटेंसेस में एज फ्रूट आता, तो मे बी ऐसा होता एप्पल का वेक्टर। तो मैं बस ये बोलना चाह रहा हूं कि वर्ड एम्बेडिंग दिखाई कैसा देगा ये डिपेंड करता है आपके डेटा सेट के ऊपर, ठीक है, क्योंकि वर्ड एम्बेडिंग्स बेसिकली किसी भी पर्टिकुलर वर्ड का Average Meaning को, मीनिंग को नहीं, Average Meaning को वेक्टर में रिप्रेजेंट करता है। आई होप आपको समझ में आ गया। तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि वर्ड एम्बेडिंग्स बनते एक बार है और यूज होते हैं बार बार। मतलब ये हुआ कि ये स्टैटिक होते हैं। एक बार जैसे ही एप्पल का ये वर्ड एम्बेडिंग बन गया, अब यही सेम वर्ड एम्बेडिंग मैं हर जगह यूज करने वाला हूं। तो नाउ दिस इज प्रॉब्लमैटिक। कैसे? एक एग्जांपल के थ्रू मैं आपको समझाता हूं। सो मान लो मैं एक छोटा सा NLP एप्लीकेशन बना रहा हूं जिसका काम है ट्रांसलेशन परफॉर्म करना बिटवीन इंग्लिश एंड हिंदी, और मुझे एक सेंटेंस दिया गया है। Let's say the sentence is Apple launched a new phone while I was eating an orange. हमें इस सेंटेंस को हिंदी में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, आप इन सारे वर्ड्स को इनके रिस्पेक्टिव एम्बेडिंग्स में कन्वर्ट करोगे। तो अभी प्रॉब्लम आ गई, एप्पल का एम्बेडिंग क्या है, पॉइंट नाइन पॉइंट थ्री, और ये एम्बेडिंग स्टैटिक है और ये मान के चलता है कि एप्पल कहीं भी यूज हो रहा है होगा तो फ्रूट ही।
बट क्लियरली आप देख सकते हो कि इस करंट सेंटेंस में Apple is actually used as a phone company, technology company. तो आइडियली क्या होना चाहिए? आइडियली ये होना चाहिए कि आपके पास स्टैटिक एम्बेडिंग के बदले कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग होना चाहिए। कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग का मतलब ये है कि ये वैल्यूज डायनामिकली चेंज कर जाए बेस्ड ऑन द कॉन्टेक्स्ट। मतलब अगर इस सेंटेंस की बात करें तो जैसे ही इस सेंटेंस में हमें दिखाई दे कि भाई लॉन्च्ड वर्ड आया है, फोन वर्ड आया है, तो वो ऑटोमेटिकली टेक्नोलॉजी वाले कंपोनेंट को बढ़ा दे और फ्रूट टेस्ट वाले कंपोनेंट को घटा दे। और आइडियली वो इतना स्मार्ट होना चाहिए कि इस ऑरेंज से कंफ्यूज ना हो, क्योंकि ये ऑरेंज इस सेंटेंस में यूज हो रहा है तो किसी को ऐसा लगेगा ना कि ये एप्पल फ्रूट है, बट नहीं, हमें इतना स्मार्ट कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग चाहिए कि वो एक पर्टिकुलर वर्ड किसी सेंटेंस में किस कॉन्टेक्स्ट में यूज हुआ है उसके हिसाब से इस एम्बेडिंग वैल्यू को एडजस्ट कर पाए। और ये हमारा वर्ड एम्बेडिंग तो नहीं कर पाता बिकॉज वो स्टैटिक है, सिर्फ एक बार ट्रेन होता है, बार बार यूज होता है। और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आता है Self Attention. Self Attention एक ऐसा मैकेनिज्म है जो आपको वर्ड एम्बेडिंग से स्मार्ट कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स जनरेट करके देता है। मतलब Self Attention को आप एक फंक्शन की तरह मानो जहां पर आप इस पूरे सेंटेंस को भेजते हो। सेंटेंस को भेजते हो मतलब हर वर्ड के एम्बेडिंग को भेजते हो। तो आप एप्पल के एम्बेडिंग को भेज रहे हो, आप लॉन्च्ड के एम्बेडिंग को भेज रहे हो, आप फोन के एम्बेडिंग को भेज रहे हो, आप ऑरेंज के एम्बेडिंग को भेज रहे हो। और यहां पर अंदर कुछ कैलकुलेशंस चलते हैं जिससे आपको यहां पर नए एम्बेडिंग्स मिलते हैं, एप्पल के लिए भी, लॉन्च के लिए भी, ऑरेंज के लिए भी, और सभी के लिए। Basically for every input you get one output embedding, but these output embeddings are actually smart contextual embeddings. और वो समझते हैं कि कोई पर्टिकुलर वर्ड किस कॉन्टेक्स्ट में यूज हो रहा है, और फिर इसी को आप आगे यूज करते हो इन आर्किटेक्चर्स लाइक ट्रांसफॉर्मर्स।
तो आई होप बहुत लंबा डिस्कशन करके मैंने आपको समझाया कि Self Attention होता क्या है। आई रियली होप मैं आपको समझा पाया। एक सिंपल वन लाइन समरी हुई कि Self Attention is a mechanism that can take static embeddings as input and can generate good contextual embeddings, which are much better to use for any kind of NLP applications. तो अब गोइंग फॉरवर्ड इस वीडियो में हमारा बस एक ही गोल है, समझना कि इस बॉक्स के अंदर ये क्या कैलकुलेशंस चल रही हैं। व्हाट समझ में आ गया है, we are going to move on to the how.
So that was the video guys. I know बहुत ही शॉर्ट एंड सिंपल वीडियो था और उसका गोल भी बहुत छोटा था। आपको बस ये समझाना चाहता था कि Self Attention क्या होता है। अब अगर आप एक्साइटेड हो तो अगले वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि Self Attention काम कैसे करता है और वहाँ पर हम कुछ कॉन्सेप्ट समझेंगे, अ, जैसे कि क्वेरी की और वैल्यू वेक्टर्स क्या होते हैं और, अ, उनको कैसे यूज़ करता है Self Attention mechanism to create contextual embeddings. So अगले दो तीन वीडियोस बहुत इंटरेस्टिंग है। I am super excited, I hope आप भी हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।